मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में क्या करेंगे, आज हम लोगों का लेक्चर नंबर थ्री है जीएस का, ठीक है। question bank solution सीरीज के जीएस का थर्ड लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग क्या करेंगे, ग्रुप ए हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं लेक्चर वन और लेक्चर टू में। आज हम लोग ग्रुप बी के फर्स्ट सिक्स नंबर क्वेश्चन है, ऐसे ग्रुप बी का फर्स्ट है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, प्रदूषण क्या है, जल प्रदूषण के कारण एवं रोकथाम प्रक्रिया का वर्णन करें। तो चलिए हम लोग आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग बिहार यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को आप लोग को सब्सक्राइब ही करना होगा, क्योंकि बिहार यूनिवर्सिटी चैनल के बिहार यूनिवर्सिटी के बारे में जितना आप लोग को ये चैनल बताता है उतना कोई दूसरा चैनल आप लोगों को मिलेगा नहीं, ठीक है। न्यूज़ बताने के लिए तो सभी आ जाते हैं, लेकिन जो सिलेबस पढ़ाना होता है ना वो शायद ही कोई आप लोगों को पढ़ाएगा। तो मैं अगर आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रही हूँ तो आप लोगों का सिर्फ एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप लोग अपने फ्रेंड्स के पास वीडियो को शेयर करके जो भी बिहार यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है सभी के पास वीडियो को पहुँचा दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए करें आज का क्लास स्टार्ट। चलिए, और आप लोग लेक्चर वन लेक्चर टू देख के आए हैं ना, अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देख लीजिएगा, ठीक है। हम लोग कहाँ पे थे, प्रदूषण पढ़ना है ना, प्रदूषण क्या है और उसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए ये प्रदूषण क्या होता है। तो पर्यावरण में उपस्थित विभिन्न घटकों की संरचना या उनके संतुलन में उत्पन्न व्यवधान को प्रदूषण कहते हैं। प्रदूषण किससे कहते हैं, देखिए पर्यावरण में उपस्थित बहुत कुछ होते हैं, ठीक है। तो अगर उसके संतुलन में बिगड़ जाता है, ठीक है, ज़्यादा हो जाता है, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रदूषण बोलते हैं। जैसे जनसंख्या में वृद्धि हो गया, ठीक है, औद्योगिकरण के प्रभाव और वनों के ह्रास के कारण प्रदूषण की मात्रा बढ़ गई है। इस प्रदूषण ने मनुष्य और अन्य जंतुओं के जीवन को काफ़ी प्रभावित किया है। दैनिक जीवन में पांच प्रकार के प्रदूषण से हमारा जीवन प्रभावित होता है। पहला वायु प्रदूषण, दूसरा जल प्रदूषण, तीसरा मृदा प्रदूषण, चौथा ध्वनि प्रदूषण और पांचवा रेडियोधर्मी प्रदूषण। और हम लोगों को जो क्वेश्चन में था वो क्या था, जल प्रदूषण के कारण और रोकथाम का उपाय पढ़ना था, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जल प्रदूषण के स्रोत या कारण जानते हैं पहले, ठीक है। जल प्रदूषण के कारण, दुष्प्रभाव एवं रोकथाम के उपायों का वर्णन करें। तो जल प्रदूषण के स्रोत या कारण, जल प्रदूषण के निम्नलिखित स्रोत या कारण है। पहला डोमेस्टिक सेवेज, ठीक है। जल प्रदूषण का प्रमुख कारण घरेलू जल निष्कासन है, ठीक है। डोमेस्टिक सेवेज मतलब जल निष्कासन। तो जल प्रदूषण का प्रमुख कारण है घरेलू जल निष्कासन। यह आसपास के जल भंडार में मिल जाता है, वहां से बहते बहते नदी, झील, समुद्र तक पहुंच जाता है। इससे जल जनित बीमारियां होती है। दिल्ली, आगरा तथा उसके आसपास के क्षेत्रों में यमुना जल के प्रदूषण से इन बीमारियों डायरिया, हैजा, त्वचा रोग, जॉन्डिस आदि के संक्रामक रूप ले लिया है।
दूसरा क्या है हम लोग का इंडस्ट्रियल वेस्ट। तो उद्योग में बढ़ोतरी से इनके द्वारा छोड़े गए वर्ज्य पदार्थों की मात्रा भी बढ़ती जा रही है। ऐसे पदार्थ नदियों में त्याग दिए जाते हैं। इन पदार्थों में अकार्बनिक पदार्थ रहते हैं जो जल में उपस्थित ऑक्सीजन की मात्रा को कम करते हैं। फलस्वरूप जलीय सजीवों को ऑक्सीजन की कमी होने लगती है। तीसरा क्या कारण है जल प्रदूषण का? सिल्ट। लोम तथा बलुआही मिट्टी में 0.002 मिलीमीटर व्यास के कण होते हैं। यह सिंचाई में प्रयोग होने वाले पाइप को बंद कर देता है, साथ ही जलीय जीवन को भी प्रभावित करता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? फर्टिलाइजर एंड डिटर्जेंट। तो सीमित भूमि अधिकतम अन्न सब्जी उपजाने हेतु जो वैज्ञानिक तकनीक अपनाई गई है उसमें रासायनिक खाद महत्वपूर्ण है। ये मिट्टी में मिल जाते हैं तथा वर्षा के बाद जल में घुलकर आसपास के जल भंडारों में पहुंच जाते हैं। यही स्थिति धुलाई पाउडर की है। इसमें फॉस्फेट मुख्य घटक होते हैं जो शैवालों की मात्रा बढ़ा देते हैं। इसके अतिरिक्त शैवालों के मरने के बाद जल में ही कार्बनिक तथा अकार्बनिक पदार्थों में विघटित होते हैं। इन पदार्थों की मात्रा जल में बढ़ जाने से गुणवत्ता में कमी हो जाती है और जल प्रदूषित हो जाता है। बायोसाइड कीटनाशक एवं शाकनाशक दवाइयों का प्रयोग भी उक्त प्रकार से प्रदूषण के कारण बनते हैं। सिक्स पॉइंट क्या है? रेडियो एक्टिव वेस्ट। तो एटॉमिक रिएक्टर से निकलने वाली रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स जलीय जीवों के लिए प्राणघातक होता है। मनुष्य जब इन जलीय जीव को अपने भोजन में उपयोग करता है तो ये विषैले पदार्थ मनुष्य में प्रवेश कर प्रजनन, मस्तिष्क, गुर्दा, हृदय आदि बीमारियों से उत्पन्न हृदय आदि बीमारियों को उत्पन्न करते हैं। तो ये हम लोग देखें जल प्रदूषण के कारण। अब हम लोग क्या देखेंगे? जल प्रदूषण के दुष्प्रभाव देखेंगे। फिर हम लोग लास्ट में क्या देखेंगे? जल प्रदूषण जल प्रदूषण का रोकथाम, ठीक है। तो चलिए अब आगे देखते हैं। चलिए अब मैं आप लोगों को बताऊंगी जल प्रदूषण के दुष्प्रभाव क्या है, ठीक है। तो ये निम्न प्रकार से है। देखिए, वाहित मल द्वारा जल के प्रदूषित होने पर पक्षाघात, पीलिया, टाइफाइड, हैजा, क्षय, पेचिश, डायरिया आदि रोग हो जाते हैं, ठीक है। ये सारी बीमारियां हो जाता है जल प्रदूषण की वजह से। कल कारखानों के अपशिष्ट पदार्थों में अनेक विषैले पदार्थ होते हैं जिनसे जल विषैला हो जाता है तथा जलीय जीव जंतु मर जाते हैं। वर्षा के जल में घुलकर कीटनाशक पदार्थ नदियों के जल को दूषित कर देते हैं, जिससे जलीय जीव नष्ट हो जाते हैं। प्रदूषित जल खेती योग्य भूमि को भी नष्ट कर देता है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे जल प्रदूषण के बचाव के साधन क्या है, और ये आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। औद्योगिक अपशिष्ट एवं अन्य विषैले पदार्थों के जलाशयों में जाने से रोकना चाहिए। जो जलाशय होता है ना, वहाँ पे हम लोगों को जो विषैले पदार्थ है ना, वहाँ पे नहीं जाने देना चाहिए, ठीक है। बड़े औद्योगिक कारखानों को नदियों के किनारे स्थापित नहीं करना चाहिए। और देखिए, जो भी फैक्ट्री वगैरह होता है ना, उसको नदी के किनारे स्थापित नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो फैक्ट्री में से जो उसमें से निकलता है ना, अपशिष्ट पदार्थ सब वो नदी में चले जाता है और उसके वजह से पानी जो है वो दूषित हो जाता है, ठीक है। नदियों के किनारे पर बर्तन एवं कपड़े नहीं धोना चाहिए, ठीक। नदियों में मृत पशुओं के बहाने पर लोक रोक लगानी चाहिए। नदियों तथा तालाबों में पशुओं को नहलाने एवं वाहनों को धोने पर प्रतिबंध लगाना चाहिए। कृषि कार्यों में आवश्यकता से अधिक उर्वरकों और कीटनाशकों पदार्थों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। प्रदूषित जलाशयों की समय समय पर सफाई करते रहना चाहिए। पेट्रोलियम पदार्थों को जहाज़ों से सावधानी पूर्वक खाली करें जिससे वे समुद्र में न गिरे। शहरों के अपशिष्ट पदार्थों को सीधे नदी या जलाशयों में न छोड़कर उन्हें पहले दोष रहित बनाकर ही नदियों में छोड़ना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग क्या देख लिए, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। चलिए मैं क्वेश्चन थोड़ा सा आप लोगों को दिखा देती हूँ। देखिए हम लोग ग्रुप ए तो पूरा कंप्लीट कर लिए थे, ठीक है। आज हम लोग ग्रुप बी कर रहे थे जिसमें हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन कर लिए, प्रदूषण क्या है, जल प्रदूषण के कारण एवं रोकथाम सब कुछ जान लिए। अब हम लोग का सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है, विकिरण क्या है, विभिन्न प्रकार के विकिरण का वर्णन करें। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं विकिरण क्या है, ठीक है। आप लोगों को देखिए मैं ये जीएस क्यों पढ़ा रही हूँ आप लोगों को, जीएस इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि देखिए हमेशा ऐसा काम करना चाहिए ना जिससे ज़्यादा लोगों की हेल्प हो सके। तो जीएस तो बीएससी, bcom, बीए तीनों के लिए है, तो क्यों नहीं तीनों सेक्शन का हेल्प हो जाए, वो काम करे, तो हम लोग वो काम कर लेते हैं, ठीक है। तो आप लोग अपने फ्रेंड्स के पास वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलिए देखिए विकिरण क्या होता है, रेडिएशन, ठीक है। तो विकिरण ऊर्जा के विभिन्न रूपों का वर्णन करें, तो चलिए हम लोग समझ लेते हैं। विकिरण ऊष्मा के गमन की वह विधि है जिसमें ऊष्मा एक स्थान से दूसरे स्थान तक माध्यम पर बिना प्रभाव डाले या निर्वात होकर जाती है। देखिए रेडिएशन क्या होता है, आप लोग का एनर्जी एक जगह से लेकर दूसरे जगह तक पहुंचाना होता है और बिना किसी का हेल्प लेके, ठीक है, उसी को हम लोग बोलते हैं रेडिएशन। तो आप लोग देख ही लिए ऊष्मा मतलब एनर्जी, ऊष्मा एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है बिना प्रभाव डाले या निर्वात में चला जाता है, ठीक है। विकिरण द्वारा ऊष्मा के संचालन में विकिरण द्वारा ऊष्मा के संचालन में माध्यम की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर कोई भौतिक माध्यम परिपथ में मिलता भी है तो माध्यम का ताप नियत रहता है। सूर्य से प्राप्त ऊष्मा संवहन द्वारा प्राप्त नहीं होकर विकिरण द्वारा पहुंचती है। विकिरण प्रकाश संचरण की तरह ऊष्मा संचालन की भी एक विधि है। चलिए विकिरण का विभिन्न रूप देख लेते हैं। तो अठारह ईस्वी में मैक्सवेल ने सुझाव दिया कि विकिरण ऊर्जा का प्रसार चुंबकीय तरंगों या वैद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में होता है। इन तरंगों की गति प्रकाश की गति के बराबर होती है तथा ये तरंगें वैद्युत एवं चुंबकीय बलों से युक्त होती है। उक्त बल परस्पर लंबवत दिशा में क्रियाशील रहते हैं तथा तरंग का प्रसार इन दोनों बलों की दिशाओं में लंबवत होता है।
वैद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण अथवा प्रसार के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। इस तरंग के उदाहरण है radio wave, microwave, ultraviolet rays, gamma rays, cosmic rays आदि। विभिन्न तरंग के विकिरण विकिरण स्रोत निम्न है। पहला रेडियो तरंग उच्च आवृत्ति की एसी विद्युत धाराओं से उत्सर्जित होती है। माइक्रो तरंग एक विशेष प्रकार की जनिया द्वारा उत्पन्न होती है, जैसे क्लिस्ट्रॉन ट्यूब। अवरक्त विकिरण गर्म दीप्त पिंडों से उत्सर्जित होता है। दृश्य प्रकाश इसका उत्पादन विद्युत बल्बों को जलाने पर प्राप्त होता है। पराबैंगनी विकिरण इसके उत्पादन विशेष प्रकार के विद्युत बल्ब से होता है। इसमें प्रयुक्त होने वाले वेपर लैंप इसके उदाहरण हैं। एक्स किरणें, जब कैथोड किरणें किसी भारी धातु से टकराती है तो उस धातु में जो किरणें निकलती है उन्हें कैथोड किरण कहते हैं। तो ये हम लोगों का था विकिरण के बारे में, ठीक है। चलिए एक बार क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। चलिए हम लोग कहाँ पे थे, क्वेश्चन थोड़ा सा ऊपर होगा, हाँ ग्रुप भी कर रहे थे। सिक्स नंबर क्वेश्चन देख लिए, सेवन नंबर क्वेश्चन देख लिए। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे, कृत्रिम उपग्रह और उसकी उपयोगिताओं पर निबंध लिखे, ठीक है। हम लोग कृत्रिम उपग्रह देख के इस वीडियो को खत्म करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वो कार्बोहाइड्रेट, किन्वेन, किन्वेन अकार्बनिक, मतलब कि जो नाइन टेन है ना, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। चलिए कृत्रिम उपग्रह तक देख लेते हैं, कहाँ पे गए हम लोग, जस्ट वेट। चलिए देखिए, जब किसी पिंड को पृथ्वी की पृष्ठ से कुछ ऊपर आकाश में फेंककर उसे लगभग आठ आठ गुने टेन के पावर तीन मीटर सेकेंड के क्षैतिज वेग दिया जाता है तो वह पिंड पृथ्वी के चारों ओर एक निश्चित कक्षा में परिक्रमण करने लगता है। क्या करते हैं, मतलब कि एक पिंड को एकदम जोर से फेंकते हैं, कितना स्पीड में दिया गया हुआ है, मतलब कि आठ हज़ार मीटर सेकेंड के स्पीड में, ठीक है। तो वो क्या करता है, वो एक निश्चित कक्षा में जो है ना वो परिक्रमण करने लगता है। ऐसी पिंड को कृत्रिम उपग्रह कहा जाता है। कृत्रिम उपग्रह को रॉकेट द्वारा कक्षा में स्थापित किया जाता है। साधारण रॉकेट द्वारा उपग्रह के को प्रारंभ में ही इतना वेग नहीं दिया जा सकता, अतः इसके लिए बहुक्रम रॉकेट का प्रयोग किया जाता है। बहुक्रम रॉकेट अनेक रॉकेट का संयोग है, जिसमें प्रत्येक छोटा रॉकेट एक बड़े रॉकेट के शीर्ष पर स्थित रहता है। बहुक्रम रॉकेट का नासिक छोर पर उपग्रह को रखा जाता है। रॉकेट को पहले उदग्र रूप से ऊपर की ओर भेजा जाता है, जिससे वह पृथ्वी के सघन वायुमंडल को कम से कम समय में पार कर ले। रॉकेट में एक विशेष प्रकार का यंत्र लगा रहता है, जिसके द्वारा यह क्षैतिज दिशा में मुड़ता चला जाता है। रॉकेट के पहले क्रम का ईंधन समाप्त होने पर शेष क्रमों से अलग होकर नीचे गिर जाता है। इस समय रॉकेट का दूसरा क्रम अपना काम शुरू कर देता है।
रॉकेट का द्रव्यमान घटने से उसका वेग बढ़ जाता है। कुछ देर के बाद दूसरे क्रम का ईंधन भी समाप्त हो जाता है और वह भी अलग होकर नीचे गिर जाता है। ऐसा तब होता है जब उपग्रह अस्थायी कक्षा में पहुंच जाता है। अस्थायी कक्षा में पहुंचने पर रॉकेट का तीसरा क्रम कार्य करना प्रारंभ करता है तथा यह उपग्रह को क्षैतिज दिशा में इतना वेग देता है कि उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर निश्चित कक्ष में परिक्रमण करने लगता है। कृत्रिम उपग्रह को इतना वेग दिया जाता है कि उसकी कक्षा हमेशा पृथ्वी के वायुमंडल से बाहर रहे। ऐसा नहीं होने पर वायुमंडल के घर्षण से इतनी ऊष्मा उत्पन्न होती है कि उपग्रह जलकर नष्ट हो जाएगा। इसे कक्षा में भेजते समय वायुमंडलीय घर्षण से बचाने के लिए इसके ऊपर विशेष अग्निरोधक वस्तुओं का लेप चढ़ा दिया जाता है। कृत्रिम उपग्रहों को पृथ्वी के अलावा दूसरे ग्रहों की कक्षा भी स्थापित किया जा सकता है। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं इसका उपयोग क्या है, ठीक है। कृत्रिम उपग्रह के उपयोग निम्नलिखित है। पहला क्या है, रेडियो और टेलीविजन प्रोग्राम के प्रसारण में, मानव के अंतरिक्ष यात्रा में, वायुमंडल के ऊपरी भागों के अध्ययन में, मौसम की पूर्व सूचना पाने के लिए, युद्ध संबंधी बातों का पता लगाने के लिए, खनिजों का पता लगाने के लिए, विमान चालक के लिए विशेष के लिए शिक्षा निर्देशक के रूप में, सुपर संचार व्यवस्था स्थापित करने में, अन्य ग्रहों के बारे में पता लगाने के लिए। तो हम लोग अभी तक क्या देखे, चलिए थोड़ा सा ऊपर चलते हैं क्वेश्चन में। चलिए कृत्रिम उपग्रह देख लिया और इसका उपयोग भी देख लिए कहाँ कहाँ होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नाइन टेन कर लेंगे और इस तरीके से हम लोगों का 2019 के पूरे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग 2000, आप लोग बताइएगा कमेंट में 2018 करना चाहेंगे या फिर 2021, आप लोगों के राय से ही मैं चलूँगी, नहीं तो फिर आप लोग अगर कमेंट नहीं करते तो मैं कुछ और कर लूँगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye and thank you and thanks for watching my video and thank you for coming here, thank you.